निमस्कार दोस्तों मैं हूँ मंजू पांडे लखनवुसे मेरी चैनल पर आपका हर्दिक शौगत हैं दोस्तों आज मैं अंचलिक विज्ञान केंद्र गई थी वहां उसके सामने एक बहुत बड़ी नर्श्री है अक्सल मैं अपने प्रेड पौधे फूलों के वहीं से लाया करती हूं तो आज मैं गई तो मेरा मन हुआ कि लाओ आज भी खरीदा जाए तो इतने पौधे में लाई हूँ ये देखे ये है ये ये है इसको उसने बोल के दिया है कि ये किसमस ट्री है ये पुना का प्रोड़क्ट है पुने से आया है और दूसरा ये मैं ये पास पिंक कलर का गु पुरहल नहीं था और तो बाकी परपल वाइट येलो और देशी सब थे ये नहीं था देखे इसमें कितने सुन्दर सुन्दर इसमें कितनी बड़्स आई है ये जो है इसको मैंने खरीदा और ये सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी चंपा इसमें भी देखिए बड़्स ये देखिए ये देखिए खुब अच्छी अच्छी बड़ से लोगन मैं दिखा पा रही है और ये दो मैं लाई हूं है है इस हाईब्रिड विंका ये कलर नहीं ठावरे पास इस पेड़ को मैंने खरीदा एक उसमें ऐसे दिया मैंने कापी खरीदा रही थी तो उसमें एक एक सपायडिक्र केड़के और है एक वराइटी मेरे पास ते लेकिन ये वेडिक्रिटर नहीं ठी तो मैं उसको ले आए है और ये चटे-चटे तर स्फेश वाद्ऄत है चया दमबंद हो बेडिया का है ये उले शेल पी इसमें ड्यवेड ऐड हूं हुए यह और यह जीनिया और तीन में सनफ्लावर लाई हूं यह वो बोल रहा था नरसरी वाला की इसमें किसी में वाइट राएगा किसी में रेड आएगा किसी में यलो अब देखिए वैसे मेरे पास यलो सनफ्लावर है लेकिनी कि अब लाई कोचिया है कोचिया भी मेरे पास एक है लेकिन मुझे लगा कि यह गंले में वो अकला अखेला अच्छा नहीं लगता तो इसको 4-5 एक तरह है तो जहरोई जैसा दिखता है तो अच्छा फिल होता है जोतों वाइस तो मैं आज इतनी खरिदारी करते लाई हों अब उसको जो है मैं 55 करूंगी अभियान नहीं करूंगी क्यों कि नर्सरी से लाए पधों को तुरंट ट्रांस्प्लांट नहीं करना चाहिए उनको एक दो दिन रखके ही करना चाहिए क्योंकि नर्सरी वाले उसमें कुछ केमिकल होगारे डालते रहते हैं वह वहां का क्लाइमेट का है भी चोल रहता है फिर हम यहां लाएंगे तो एक दो दि मैंने सोचा कि आप लोगशाथ शेयर करूं और यह रहें मेरी खरिदारी मेरे पौधे और जब मैं इनको ट्रांस्प्लांट करूंगी तो हो सकेगा कि मैं आपको दिखाऊंगी आप हमारे चैनल को दिखते रहें पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए सब्सक्र झाल कर दो